पाली जेल में एक श्रमिक नेता की अचानक तबीयत खराब होने के बाद संदिग्ध परिस्थितियों में उनकी मौत हो गई। मामले को देखते हुए चिकित्सा विभाग ने मृतक के सैंपल जांच के लिए भिजवाए। वहीं श्रमिक नेता की मौत की सूचना मिलने के बाद पुलिस प्रशासन ने पाली के बांगड़ अस्पताल को छावनी में तब्दील कर दिया। आपको बता दें कि पाँच दिन पहले पाली की महाराजा उम्मेद मिल में वेतन कटौती को लेकर श्रमिकों ने अपना विरोध जताया था। वहीं इस मामले में पुलिस प्रशासन ने करीब 135 श्रमिकों को हिरासत में लिया और ऐसे में मृतक श्रमिक नेता रामनाथ सिंह को न्यायिक अभिरक्षा में भेजा गया, जहां उनकी मौत हो गई।